Hello friends, आज की इस वीडियो में हम cover करेंगे स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर जो कि आपके एसएससी के पिछले 10 साल में पूछे गए हैं और आगे आने वाले एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं। इस टॉपिक से रिलेटेड हमने कुछ और वीडियोस भी करी हुई है, उन वीडियोस को भी जा कर के आप देख सकते हैं। उन प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। शुरू करते हैं आज की वीडियो। और आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन ये रहा, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान समांतर सरकार का गठन कहाँ किया गया था? CGL 2013 का क्वेश्चन है। ऑप्शन है वाराणसी, इलाहाबाद, लखनऊ या फिर बलिया। देखो, जब 1942 में ये स्वतंत्र भारत छोड़ो आंदोलन यानी क्विट इंडिया मूवमेंट, इसकी जब शुरुआत की गई थी उस दौरान बहुत से ऐसे क्षेत्र थे जहां पर समांतर सरकार यानी कि पैरेलल गवर्नमेंट जो है वो बनाई गई थी। अब जो पहली पैरेलल गवर्नमेंट या जो समांतर सरकार थी वो बनाई गई थी आपके बलिया यूपी में। तो डी जो है ना इसका बिल्कुल सही आंसर है। इसके अलावा आप बात करें तो बंगाल में जो तामलुक है वहाँ पर भी एक पैरेलल गवर्नमेंट बनी थी। सतारा जो कि महाराष्ट्र में है वहाँ पर भी एक समांतर सरकार बनाई गई थी। और तलचर जो कि उड़ीसा में है वहाँ पर भी समांतर सरकार का गठन किया गया था इस भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्वतंत्र भारत में निम्नलिखित में से कौन सी महिला किसी राज्य की पहली राज्यपाल थी? CPO 2009 का क्वेश्चन है। ऑप्शन है श्रीमती सरोजिनी नायडू, सुचेता कृपलानी, इंदिरा गांधी या फिर विजय लक्ष्मी पंडित। इनमें से ये जो महिला है आपको बताना है वो किस राज्य की पहली महिला राज्यपाल थी, ये आपको बताना है। देखो, इसका जो सही आंसर है ना वो है option number A, Shrimati Sarojini Naidu जो थी वो यूपी की पहली महिला राज्यपाल थी। इनफैक्ट अगर बात करें भारत की पहली राज्यपाल, महिला राज्यपाल, ये भी सरोजिनी नायडू ही थी। अब पहली महिला राज्यपाल यूपी की तो ये थी, जो पहली महिला सीएम यानी कि मुख्यमंत्री यूपी की वो थी सुचेता कृपलानी। ठीक है, फिर आप इंदिरा गांधी को तो जानती हैं, इंदिरा गांधी हमारे देश की पहली महिला प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चौरा चौरी कांड के बाद गांधी जी ने स्थगित कर दिया था, क्या स्थगित कर दिया था ये आपको बताना है। दो ही नहीं है, ये कर दिया था ये होगा। ठीक है, SSC DO 2009 का क्वेश्चन है। ऑप्शन है सिविल अवज्ञा आंदोलन, खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन या फिर भारत छोड़ो आंदोलन। देखो, चौरा चौरी इंसिडेंट के बारे में बताऊं तो इस इंसिडेंट के बाद कहा जाता है जो भारत छोड़ो नहीं असहयोग आंदोलन, जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट है, इसको गांधी जी के द्वारा रोक दिया गया था। एक्चुअली हुआ क्या था ना, चौरा चौरी जो है ना एक जगह है गोरखपुर के बाद एक कस्बा है, वहाँ पर एक थाना था, पुलिस स्टेशन। कहा जाता है जो कुछ आंदोलनकारी जो थे इस असहयोग आंदोलन के दौरान उन्होंने इस पुलिस स्टेशन पे कहा जाता है कि आग लगा दी थी और कहा जाता है करीबन करीबन 22 से 23 जो है पुलिसकर्मी इनकी जो है वहाँ पे मृत्यु हो गई थी। अब ये इंसिडेंट हुआ था 4 फरवरी 1922 को, 4 फरवरी 1922 को ये इंसिडेंट हुआ था और इसका पता कहा जाता है 12 फरवरी 1922 को महात्मा गांधी जी को इस चीज़ का पता लगा था और 16 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन इसको जो है गांधी जी ने स्थगित कर दिया था, इस पर रोक लगा दी थी। एक्चुअली असहयोग आंदोलन बहुत अच्छा काम करता, मतलब सक्सेसफुल था। कहा जाता है अगर उस समय अगर इसको नहीं रोका गया होता तो शायद आज़ादी हमें 1922 के आसपास ही हमको मिल जाती। इनफैक्ट जब ये रोका गया था गांधी जी के द्वारा, इसको जब स्थगित किया गया था असहयोग आंदोलन को, बहुत से बड़े बड़े लीडर थे वो इसके अगेंस्ट थे, पर गांधी जी का ये मानना था कि अगर इसको अभी नहीं रोका गया तो चौरा चौरी जैसे इंसिडेंट और भी कई जगहों पर हो सकते हैं। तो ये रीज़न था जिसकी वजह से महात्मा गांधी ने चौरा चौरी इंसिडेंट की वजह से असहयोग आंदोलन को रोक दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, असहयोग आंदोलन को किसके कारण स्थगित कर दिया गया था ये आपको बताना है। CHSL 2015 का क्वेश्चन है। ऑप्शन है पूना समझौता, जलियांवाला बाग, चौरा चौरी घटना या फिर गांधी इरविन समझौता। तो किस वजह से असहयोग आंदोलन यानी कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को गांधी जी के द्वारा रोक दिया गया था ये आपको बताना है। तो अभी मैंने आपको बताया था 4 फरवरी 1922 को जो घटना हुई थी चौरा चौरी इंसिडेंट, उसके बाद असहयोग आंदोलन को गांधी जी के द्वारा स्थगित कर दिया गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने असहयोग का अपना प्रसिद्ध प्रस्ताव 1920 में कहाँ आयोजित अधिवेशन में पारित किया था? CPO 2007 का एक क्वेश्चन है। ऑप्शंस है लखनऊ में, दिल्ली में, बम्बई में या फिर कलकत्ता में। ठीक है, देखो 1942 में नहीं 1920 में जो असहयोग आंदोलन था यानी कि जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट था उसका जो प्रसिद्ध प्रस्ताव था उसको 1920 में एक स्पेशल सेशन हुआ था कांग्रेस का, उसमें पास किया था। ठीक है, और ये सेशन कहाँ हुआ था ये आपको बताना है। तो ये सेशन जो हुआ था ना वो डी कलकत्ता में होता है, एक स्पेशल सेशन। देखो वैसे हर साल साल के अंत में, हर साल साल के अंत में कांग्रेस का एक सेशन होता है, ठीक है, एक अधिवेशन होता है, पर ये जो अधिवेशन था वो एक स्पेशल अधिवेशन था जिसमें असहयोग का जो प्रसिद्ध प्रस्ताव था उसको पास किया गया था और इसके बाद नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की शुरुआत कर दी गई थी 1920 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
किस आंदोलन को हिंदू और मुसलमान दोनों का समर्थन मिला था? CGL 2012 का एक क्वेश्चन है। ऑप्शन है चंपारण सत्याग्रह, विभाजन विरोधी आंदोलन, असहयोग आंदोलन या फिर भारत छोड़ो आंदोलन। तो वो कौन सा आंदोलन था जिसमें दोनों का समर्थन था, दोनों ने, हिंदू और मुसलमान दोनों ने समर्थन दिया था? देखो वो जो आंदोलन था ना, वो था असहयोग आंदोलन, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, जो 1920 में जिसको शुरू किया गया था। दोनों का समर्थन इसमें था, हिंदू और मुसलमान का। इनफैक्ट अगर आप मुसलमान की बात करें तो मुसलमान, जो हिंदू मुसलमान यहाँ पर थे, अली ब्रदर्स थे ना, उनके द्वारा खिलाफत मूवमेंट भी इस असहयोग आंदोलन के साथ साथ चलाया गया था कि ताकि दोनों तरफ से ये ब्रिटिशर्स के ऊपर प्रेशर पड़े। अब खिलाफत मूवमेंट के बारे में आप जानना चाहते हो तो पिछली वीडियोस में मैंने उसको डिटेल में आपको बताया हुआ है, तो आप उनको जाकर के देख सकते हैं कि खिलाफत मूवमेंट की शुरुआत क्यों की गई थी अली ब्रदर्स के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत किस मुद्दे पे शुरू हुई थी? जो सविनय अवज्ञा आंदोलन यानी कि जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट है वो किस मुद्दे से गांधी जी के द्वारा शुरू किया गया था, ये आपको बताना है। CPO 2008 का एक क्वेश्चन है। ऑप्शंस है भारतीयों के लिए रोजगार के अवसर, भगत सिंह को फांसी का प्रस्ताव, ब्रिटिश सरकार द्वारा अपनाया गया नमक एकाधिकार या फिर पूर्ण स्वतंत्रता। तो आपको बताना है कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत किस मुद्दे के साथ हुई थी। एक्चुअली जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू हुआ था ना, वो शुरू हुआ था दांडी मार्च। दांडी मार्च के थ्रू, जिसमें आपको पता ही है कि 24 दिन की पैदल यात्रा करी थी। और दांडी मार्च में जब गांधी जी दांडी पहुंचे थे तो उन्होंने वहां पहुंच के जो ब्रिटिशर्स के जो नमक का कानून था उसको तोड़ा था। एक्चुअली इस नमक के कानून में था क्या कि आप नमक कोई, मगर अगर कोई नमक बना रहा है तो वो गैर कानूनी था उस समय, और उसके साथ साथ नमक पे बहुत बहुत बड़े बड़े टैक्सेस लगाए हुए थे ब्रिटिशर्स के द्वारा। तो इसी कानून को तोड़ने के लिए, है ना, उस समय दांडी मार्च किया गया था गांधी जी के द्वारा, और इस नमक कानून को तोड़ते हुए ही सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत गांधी जी के द्वारा कर दी गई थी। अब देखो उस समय नमक को क्यों चुना था, उस नमक कानून को क्यों चुना गया था? नमक कानून उस समय इसलिए चुना गया था गांधी जी के द्वारा क्योंकि नमक ऐसी चीज़ है जिससे हर कोई संबंधित है, हर कोई संबंधित है। और अगर वो इस मूवमेंट की शुरुआत नमक कानून को तोड़ के करते तो बहुत से लोग इसके साथ जुड़ते, आम जन भी इसके साथ जुड़ते। तो इसीलिए सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो है गांधी जी के द्वारा नमक कानून को तोड़ते हुए इसकी शुरुआत की गई थी। तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर ये होगा कि सी, ब्रिटिश सरकार द्वारा जो उनका नमक के ऊपर जो एकाधिकार था इसी को तोड़ने के लिए या फिर उनके जो नमक कानून को तोड़ने के लिए सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसकी शुरुआत इसी मुद्दे पर हुई थी। अगर बात करें जो शॉर्ट टर्म गोल था इस सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का, वो तो ये था कि नमक का एकाधिकार जो ब्रिटिश पे उसको ख़त्म कर देना। अगर इसकी लॉन्ग टर्म गेन की बात करें तो लॉन्ग टर्म जो गेन उनके दिमाग में था वो था पूर्ण स्वतंत्रता ठीक है, यानी कि कंप्लीट इंडिपेंडेंस, ये जो है उनका सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का एक लॉन्ग टर्म गोल आप कह सकते हो। ठीक है, जो उसका जो सही आंसर है वो मैंने आपको बता दिया, सी था। उसका जो तत्कालीन जो मुद्दा था वो यही था कि ब्रिटिश सरकार द्वारा जो नमक एकाधिकार है उसको समाप्त करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गांधी जी की दांडी यात्रा निम्न में से किसका उदाहरण है? SSC CHSL 2013 का क्वेश्चन है। ऑप्शन है सीधी कार्रवाई, बहिष्कार, सविनय अवज्ञा या फिर असहयोग। तो दांडी यात्रा मैंने अभी आपको बताया था नमक कानून को तोड़ने के लिए की गई थी गांधी जी के द्वारा। जब उन्होंने नमक का जो एकाधिकार था ब्रिटिश को, उसको जब समाप्त करना चाहते थे ना, तो दांडी यात्रा की थी। तो दांडी यात्रा जो थी उनका एक वो सिविल डिसोबीडियंस यानी कि सविनय अवज्ञा का एक उदाहरण है। ठीक है, तो सी है इसका बिल्कुल सही आंसर। इस नमक कानून के बाद यानी कि दांडी मार्च के बाद ही सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गांधी जी के द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन किस वर्ष में शुरू किया गया था? CGL 2011 का क्वेश्चन है। ऑप्शन है 1928, 1930, 1931 या फिर 1922। तो क्या है इसका सही आंसर? देखो, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की जो शुरुआत की गई थी ना, वो शुरुआत की गई थी गांधी जी के द्वारा 1930, 1930 में। तो बी जो है ना इसको बिल्कुल सही आंसर है। 12 मार्च 1930 से गांधी जी ने जो है अपनी दांडी मार्च की शुरुआत की थी और 24 दिन की जब उन्हें पैदल यात्रा करके 6 अप्रैल 1930 को जब वो दांडी पहुंचे थे, वहाँ पे उन्होंने नमक के कानून को तोड़ा। एक मुट्ठी नमक उन्होंने ऐसे हाथ में उठाया था, नमक के कानून को तोड़ा था और इसी के द्वारा ही सविनय अवज्ञा आंदोलन ये शुरू कर दिया गया था गांधी जी के द्वारा 1930 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नमक सत्याग्रह किस वर्ष शुरू किया गया था, ये आपको बताना है। CPO exam 2006 का क्वेश्चन है। 1930 में, 1932 में, 1928 में या फिर 1931 में। देखो ये क्वेश्चन मैंने वो नहीं है कि दोबारा कॉपी पेस्ट किया हुआ है, ये एक बार पूछा गया था आपका यहाँ पे CGL 2011 में, अब ये पूछा गया है CPO 2006 में। तो क्या है इसका सही आंसर, ये आपको बताना है। अब मैंने आपको बता ही दिया था 6 अप्रैल 1930 को जब वो दांडी पहुंचे थे ना गांधी जी, उसके बाद ही सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरुआत हो गई थी उसकी। तो क्या है इसका सही आंसर? 1930 में नमक सत्याग्रह गांधी जी के द्वारा शुरू किया गया था, इस साल में उसको किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गांधी जी का दांडी मार्च किसका हिस्सा था? CGL 2014 का क्वेश्चन है। ऑप्शन से असहयोग आंदोलन, स्वशासन लीग, सविनय अवज्ञा आंदोलन या फिर भारत छोड़ो आंदोलन। तो किसका एग्जाम्पल, किसका हिस्सा था ये?
दांडी मार्च, तो दांडी मार्च जो था गांधी जी के सविनय अवज्ञा आंदोलन यानी कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का हिस्सा था। इसी के द्वारा गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत करी थी, जब उन्होंने वो दांडी मार्च के दौरान जो 390 किलोमीटर की पैदल यात्रा करी थी, उसके बाद जब उन्होंने नमक के कानून को तोड़ा था, इसी के बाद सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत हो गई थी। तो सी जो होगा इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, दांडी मार्च जो है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट या फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन इसका एक हिस्सा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नमक कानून के उल्लंघन में गांधी जी ने एक आंदोलन शुरू किया था जिसका नाम था, CGL 2008 का एक क्वेश्चन है। अभी देखो क्वेश्चन एक ही तरह का है, उसको किस तरह से घुमा घुमा के पूछ दिया। यहाँ आपसे पूछा गया गांधी जी का दांडी मार्च किसका हिस्सा था, अब यहाँ से आपका पूछ दिया नमक कानून के उल्लंघन में गांधी जी ने एक आंदोलन शुरू किया था जिसका नाम क्या था। ठीक है, तो इसलिए मैं कहता हूँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अगर आप SSC की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ कम से कम 10 साल के तो ज़रूर देखिएगा। और अपनी इस चैनल पे हम पिछले 10 सालों के SSC के GK के क्वेश्चन कवर कर रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो अब इसका आंसर क्या होगा बताओगे? देखो इसका आंसर आप सभी को पता होगा कि नमक कानून के उल्लंघन गांधी जी ने एक आंदोलन शुरू किया था उसके बाद, जिसका नाम था सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। ठीक है, यानी कि सविनय अवज्ञा आंदोलन। इसी के लिए नमक कानून के उल्लंघन के द्वारा गांधी जी ने जो आंदोलन शुरू किया था वो था आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन। ठीक है, कंफ्यूज हो रहे हो तो मैं दोबारा बोल देता हूँ क्योंकि मैंने <laughs> 2-3 बार इसको गलत बोल दिया। नमक कानून के उल्लंघन में गांधी जी ने जो आंदोलन शुरू किया था उसका नाम था सविनय अवज्ञा आंदोलन। ठीक है, अब करेक्ट हो गया, सी इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पूर्ण स्वराज की शपथ कांग्रेस ने किस अधिवेशन में ली थी? CPO 2009 का क्वेश्चन है। ऑप्शन है कलकत्ता, लाहौर, इलाहाबाद या फिर मद्रास। देखो पूर्ण स्वराज की जो शपथ है वो कांग्रेस ने 1929 का जो एक सेशन था जिसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा की गई थी, उस अधिवेशन में लिया था। और ये जो अधिवेशन हुआ था वो कहाँ हुआ था? ये अधिवेशन आपका लाहौर यानी कि बी जो है ना इसका बिल्कुल सही आंसर है। अब इस अधिवेशन, ये अधिवेशन जो हुआ था ना 29 दिसंबर 1929 से लेकर के 31 दिसंबर 1929 के बीच में हुआ था। अब इसी अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की शपथ कांग्रेस के द्वारा ली गई थी और 31 दिसंबर 1929 की रात को रावी नदी के तट पर जवाहरलाल नेहरू जो कि इस अधिवेशन के अध्यक्ष थे उनके द्वारा तिरंगा को लहराया गया था और ये डिक्लेयर किया गया था कि अब से 26 जनवरी 1930 को हम अपना स्वाधीनता दिवस मनाएंगे। और उस दिन से हर साल 26 जनवरी को हम अपना स्वाधीनता दिवस बनाने लगे। ठीक है, स्वाधीनता का मतलब होता है स्वयं के अधीन, हम किसी के अधीन नहीं है, स्वयं के खुद के ही अधीन है, हम किसी ब्रिटिश शासन के अधीन नहीं है, इसका मतलब ये था। पर फिर फाइनली 15 अगस्त 1947 को हमको आज़ादी मिल गई थी, वो हमारा स्वतंत्रता दिवस बन गया था। और उसके 2.5 साल के बाद हमें हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो बन के तैयार हो गया था 26 नवंबर 1949 को। अब देखो इस दिन की महत्वता कम ना हो जाए ना, जो हमारा पहला स्वाधीनता दिवस था 26 जनवरी, इसकी जो है महत्वता कम ना हो जाए, इसीलिए 2 महीने रुक के हम चाहते तो 26 नवंबर 1949 को अपना कॉन्स्टिट्यूशन लागू कर देते, पर 26 जनवरी उस दिन की महत्वता कम ना हो इसलिए 2 महीने रुके हम, और 26 जनवरी 1950 को हमने अपना पूरा का पूरा कॉन्स्टिट्यूशन जो हमारा संविधान था उसको लागू कर दिया। अब 26 जनवरी को हमने क्या किया था, स्वाधीनता दिवस, यानी कि हम स्वयं के अधीन थे। पर 26 जनवरी 1950 के बाद हम किसके अधीन हो गए, हम अपने जो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारा जो संविधान है उसके अधीन हो गए, उसके हिसाब से हम चलने लगे। और वो साल यानी कि 1950 से लेकर के आज तक यानी कि 2021 तक 26 जनवरी को हम गणतंत्र दिवस के रूप में हम मनाते हैं। तो ये रीज़न था जिसकी वजह से 26 जनवरी को हमने चुना था अपना गणतंत्र दिवस मनाने के लिए, यानी कि जिस दिन हमने अपना कॉन्स्टिट्यूशन लागू किया था। हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस सत्र में पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी? MTS 2014 का एक क्वेश्चन है। ऑप्शन है कराची, लाहौर, कलकत्ता या फिर नागपुर। तो पूर्ण स्वराज की मांग किस अधिवेशन में की गई थी? कहाँ हुआ था वो अधिवेशन जो 1929 में हुआ था? वो लाहौर में हुआ था, मैंने अभी आपको बताया था। और इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा की गई थी। इस दिन के बाद मतलब फिर आपको बताया 31 दिसंबर को हमने जो है जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा रावी नदी के तट पे झंडा फहराया गया था और 26 जनवरी को हमने अपना स्वाधीनता दिवस ये घोषित कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस सत्र में पूर्ण स्वराज प्रस्ताव स्वीकार किया? SSC MTS 2013 का क्वेश्चन है। ऑप्शन है 1919 में जो लखनऊ का सत्र हुआ था उसमें, 1924 में जो बेलगाम का सत्र हुआ था उसमें, 1929 में जो लाहौर का सत्र हुआ था उसमें, या फिर 1931 में जो कराची का सत्र हुआ था, क्या उसमें हमने पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव स्वीकार किया था? तो क्या होगा इसका सही आंसर? देखो 3 बार रिपीट हो गया एक आंसर क्वेश्चन है ना, अलग अलग तरीके से उन्होंने आपसे पूछने की कोशिश करी और फिर मैं कहूँगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो क्या होगा इसका सही आंसर? वो आप जान ही गए होंगे, 1929 में जो लाहौर का सेशन हुआ था जिसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा की गई थी, इसी जो अधिवेशन में पूर्ण स्वराज प्रस्ताव ये पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्वतंत्र भारत के पहले अध्यक्ष कौन थे, ये आपको बताना है। CHSL 2015 का क्वेश्चन है। ऑप्शन है सरोजिनी नायडू, फ्रैंक एंथोनी, KM Munshi या फिर GV Mavalankar. अध्यक्ष कह लो या फिर स्पीकर कह लो, तो स्वतंत्र भारत के पहले अध्यक्ष कौन थे ये आपको बताना है। तो क्या है इसका सही आंसर? देखो इसका जो सही आंसर है ना वो है option number D, GV Mavalankar. तो डी ना इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। स्वतंत्र भारत के पहले अध्यक्ष या फिर स्पीकर आप कह सकते हैं, तो वो GV Mavalankar ही थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं, सर्वोदय और भूदान आंदोलन से कौन संबंधित है ये आपको बताना है। MTS 2015 का एक क्वेश्चन है। ऑप्शन है आचार्य नरेंद्र देव, GK Gokhale, MG Ranade या फिर आचार्य विनोबा भावे। क्या होगा इसका सही आंसर? देखो सर्वोदय इसका अर्थ होता है सबका उदय सबका विकास, ठीक है। और सर्वोदय और भूदान आंदोलन ये जो संबंधित है ये आचार्य विनोबा भावे यानी कि डी जो है इसका सही आंसर होगा। विनोबा भावे ही सर्वोदय और भूदान आंदोलन से संबंधित है। एक्चुअली क्या है सर्वोदय का मतलब, मैंने वैसे सर्वोदय का आपको तो मतलब बता दिया कि सबका उदय सबका विकास होना चाहिए, ठीक है। और इसके भूदान इससे क्या संबंधित है? देखो क्या हुआ था कि जब हमें आज़ादी मिली थी उसके बाद एक्चुअली इतना ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन था नहीं, और 5 करोड़ ऐसे लोग उस समय थे, उसकी उस समय की जनसंख्या को देखते हुए तो बहुत बड़ा नंबर था। 5 करोड़ नंबर लोग ऐसे थे जिनके पास अपनी ज़मीनें नहीं थी जिसमें वो खेती कर सके। तो आचार्य विनोबा भावे के द्वारा इस सर्वोदय और भूदान आंदोलन से उन लोगों से आग्रह किया गया था जिनके पास बहुत ज़्यादा ज़मीन थी, उनसे आग्रह किया गया था कि आप अपनी ज़मीनें उनको दें जिनके पास ज़मीनें नहीं है। अब अगर आप उनको ज़मीनें दोगे तो ऑब्वियसली वो अपनी जो कृषि या फिर कुछ एग्रीकल्चर का काम करके अपना उदय या फिर अपना विकास वो कर सकते हैं। इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं था उस समय, इसलिए ये ज़रूरत थी कि इस तरह के कोई मूवमेंट को चलाया जाए, ठीक है। और कहा जाता है कि लगभग लगभग 20 साल तक ये जो आंदोलन है वो चला था। 18 अप्रैल 1951 को इस आंदोलन की शुरुआत कहाँ से की गई थी? ये आपकी पोचमपल्ली से इसकी जो शुरुआत वो आचार्य विनोबा भावे के से द्वारा की गई थी, ठीक है। तो सर्वोदय और भूदान आंदोलन से संबंधित आपके विनोबा भावे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सर्वोदय की अवधारणा के संस्थापक कौन थे? सर्वोदय की अवधारणा के संस्थापक कौन थे ये आपको बताना है। CHSL 2014 का क्वेश्चन है। ऑप्शन है महात्मा गांधी, जयप्रकाश नारायण, विनोबा भावे या फिर केजी मशरूवाला।
देखो जो अवधारणा, इस जो सर्वोदय यानी कि जो सबका विकास, ठीक है, सबका उदय, इस अवधारणा के जो संस्थापक थे, इस ये जो सोच लाने वाले थे ना, वो महात्मा गांधी थे। और कहा जाता है विनोबा भावे ने ही इनकी सोच को आगे लेकर के आए थे। तो सर्वोदय की अवधारणा, इसके संस्थापक आप कह सकते हो कि ए यानी कि महात्मा गांधी जी ही थे। और इस अवधारणा को ना, इस सोच को गांधी जी ने एक पुस्तक से लिया था जिसका नाम था on to this last. On to this last नामक एक किताब है जॉन रस्किन की, जिनके द्वारा सर्वोदय की जो है आइडिया है, ये जो विचारधारा है, वो गांधी जी के द्वारा ली गई थी, अपनाई गई थी, ये आप कह सकते हो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। महात्मा गांधी के अनुसार संसार का सबसे शक्तिशाली बल निम्नलिखित में से क्या है? टैक्स असिस्टेंट 2009 का एक क्वेश्चन है। ऑप्शन है वीर की अहिंसा, दुर्बल की अहिंसा, डरपोक की अहिंसा या फिर पदलित की अहिंसा। तो क्या हो सकता है इसका आंसर? देखो तो इसका सही आंसर है वो है आपका ए, वीर की अहिंसा। कहा जाता है कि सबसे शक्तिशाली बल जो है वो गांधी जी के हिसाब से यही है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गांधी जी किसकी कृतियों से अत्यधिक प्रभावित हुए थे? CGL 2010 का एक क्वेश्चन है। ऑप्शन है Bernard Shaw, Karl Marx, Lenin या फिर लियो टॉल्स्टॉय। तो किसकी कृतियों से बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए थे गांधी जी? तो ये जो आंसर है ना, ये इसका जो है आंसर नंबर डी, टॉल्स्टॉय। इन्हीं की कृति, इनकी जो रचनाएं थी उन्हीं के से जो बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए थे। इनफैक्ट आपको पता होगा कि टॉल्स्टॉय फार्म की स्थापना गांधी जी के द्वारा साउथ अफ्रीका में की गई थी, है ना। तो लियो टॉल्स्टॉय इनसे बहुत ज़्यादा प्रभावित थे गांधी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गांधी जी किसकी रचनाओं से प्रभावित थे? FCI 2012 का क्वेश्चन है। ऑप्शन थे Karl Marx, Thomas Hobbes, Charles Darwin या फिर लियो टॉल्स्टॉय। अभी मैंने आपको इसका आंसर बताया, लियो टॉल्स्टॉय, यानी कि डी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। गांधी जी ने सत्याग्रह की कला का अभ्यास के रूप में कहाँ सीखा था? MTA 2013 का क्वेश्चन है। ऑप्शन है आयरलैंड, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड या फिर दक्षिण अफ्रीका। तो क्या है इसका सही आंसर? देखो जब गांधी जी भारत में आए थे ना 1915 से पहले, ये थे साउथ अफ्रीका में, और वहीं पर इन्होंने सत्याग्रह की कला इसको जो है अभ्यास के रूप में सीखा था। तो डी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर है दक्षिण अफ्रीका। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सत्याग्रह शब्द का निर्माण किसने किया था? MTA 2014 का क्वेश्चन है। ऑप्शन है गांधी जी, अरविंद घोष, रविंद्रनाथ टैगोर या फिर राम मोहन रॉय।
सत्याग्रह ये जो शब्द है इसका निर्माण गांधी जी के ही द्वारा किया गया था, तो ए जो है इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। एक्चुअली सत्याग्रह क्या था? सत्याग्रह एक तरीका था गांधी जी का वो आंदोलन करने का एक तरीका वो सत्याग्रह था गांधी जी का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गांधी जी से दक्षिण अफ्रीका में मिलने के लिए निम्नलिखित में से कौन गया था? CPO 2006 का क्वेश्चन है। ऑप्शन है बाल गंगाधर तिलक, वल्लभ भाई पटेल, गोपाल कृष्ण गोखले या फिर जवाहरलाल नेहरू। क्या होगा इसका सही आंसर? देखो गांधी जी से जो दक्षिण अफ्रीका मिलने गए थे वो गोपाल कृष्ण गोखले जी गए थे। गोपाल कृष्ण गोखले जो थे ना वो गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु थे, राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले थे, और इन्हीं के कहने पर कहा जा सकता है कि गांधी जी जो है वापस कहाँ भारत आए थे। तो सी जो है ना इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? MTS 2011, 2013 और 2008, मैट्रिक 2008, तीन बार एक क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शन से गोपाल कृष्ण गोखले, बाल गंगाधर होगा, गंगाधर नहीं गंगाधर तिलक होगा, ठीक है, अरविंद घोष या फिर लाला लाजपत राय। तो क्या है इसका सही आंसर? देखो बात करें अगर गांधी जी के राजनीतिक गुरु के, तो वो थे आपके option number A Gopal Krishna Gokhale. और इन्हीं के कहने पर मैंने आपको बताया ना, जैसे कि इन्हीं के कहने पर गांधी जी भारत वापस आए थे 1915 में, और यही अभी साउथ अफ्रीका से मिलने गोपाल कृष्ण गोखले गए थे। तो ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और स्वतंत्रता जो संग्राम थे इससे संबंधित मैंने सारे के सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कर दिए हैं। उस सारी प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और लाइन बार आप देख सकते हो, आपके सारे के सारे क्वेश्चन कवर हो जाएंगे स्वतंत्रता संग्राम से, ठीक है। कोई ना कोई क्वेश्चन तो इनफैक्ट मैं कह सकता हूँ इसमें से एक दो क्वेश्चन तो ज़रूर आपके पूछे जाएंगे, तो प्लीज़ इन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा और प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। कल एक और वीडियो में मिलते हैं इसी तरह के कुछ क्वेश्चंस लेकर के, मिलते हैं कल की वीडियो में। Till then bye bye.